बिहार में बारहवीं की परीक्षा के खराब नतीजों को लेकर बवाल जारी है। इस बार चौसठ फीसदी बच्चे फेल हो गए हैं। नीतीश सरकार कह रही है कि कड़ाई से परीक्षा हुई, यानी कि पहले की तरह परीक्षा में चोरी की छूट नहीं दी गई, इसीलिए खराब रिजल्ट निकला है। लेकिन जो खबरें सामने आ रही हैं वो रिजल्ट पर गंभीर सवाल खड़े कर रही हैं। आपको हम मिलवाते हैं बारहवीं में आर्ट्स के टॉपर गणेश कुमार से। आप सुनिए और तय कीजिए कि क्या इनकी जानकारी टॉपर बनने लायक है।
बिहार बोर्ड में पिछले साल टॉपर घोटाला हुआ था और इस बार भी कुछ हालात वैसे ही हैं। आर्ट्स के टॉपर पर इस वक्त कुछ सवालिया निशान खड़े हो चुके हैं। हमारे साथ बिहार बोर्ड में बारहवीं के आर्ट्स टॉपर गणेश कुमार खुद मौजूद है। ABP News आज उनसे सारी बातें करेगा और ये जानने की कोशिश करेगा कि जो सवाल उनके ऊपर खड़े हो रहे हैं उनमें कितनी सच्चाई है। गणेश, आपके ऊपर काफ़ी सवाल लग रहे हैं कि आप झारखंड गिरिडीह से हैं, लेकिन 250 किलोमीटर दूर यहाँ बिहार में एक रिमोट एरिया में आकर आप अपनी बारहवीं का एग्ज़ाम दे रहे हैं। क्या लगता है, क्या कारण है इसके पीछे?
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। बात यह है कि पिताजी के देहांत के बाद घर की स्थिति बहुत ही दयनीय हो गई और जिसके चलते हम वहाँ कुछ दिन छोटा मोटा दुकान वगैरह, ट्यूशन वगैरह किए, लेकिन उससे जीविकोपार्जन बहुत ही कठिनाई से गुजर रहा था, जिसके चलते हमको मतलब कमाने के मतलब कि कुछ पैसे के कमाने की ज़रूरत हो गया। तो सोचे किधर जाए नहीं जाए, तो उसी के चलते गरीबी हालत से जूझते हुए हम घर छोड़कर निकल पड़े। उस समय दिमागी हालत इतनी ही मतलब ख़राब था, कुछ समझ में नहीं आ रहा था क्या करें नहीं करें, किधर जाएँ, पूंजी का अभाव। तो इस तरह से जब हम कभी गाड़ी में चढ़ कहीं जा रहे थे तो उस समय कोई आदमी मिला, तो वही बोला कि ज़्यादा दूर इधर उधर जाने से कोई फ़ायदा नहीं इकलौता है, तो हम लोग इधर ही रहते हैं, इधर भी अच्छा से तुम कमा सकते हो, कुछ भी अपना घर संसार चलेगा। तो इस तरह से भटकते हुए हम इस क्षेत्र में आए हैं, या समस्तीपुर में आए हुए हैं। और
तो आप घर से कमाने के लिए निकले थे और फिर आप समस्तीपुर आए।
हाँ, कमाने जी हाँ, कमाने के उद्देश्य से ही निकले थे और कमाने के उद्देश्य से निकले और कुछ कुछ काम करने का चालू किया, लेकिन इस बीच में पढ़ाई का भी एक जुनून था और पढ़ाई का मतलब एक था क्या कि मतलब कुछ सरकारी नौकरी अगर थोड़ा मिल जाए छोटा मोटा, जिसके चलते मैट्रिक इंटर इस सब की आवश्यकता पड़ती है, तो हम कुछ काम के साथ साथ समय निकाल करके कुछ पढ़ाई वगैरह भी करते थे।
क्या काम करते थे आप?
काम कुछ विशेष नहीं कर पाते थे चूँकि पूंजी का अभाव था, कुछ जानकारी नहीं था, इस तरह से क्या करें, तो कुछ पेपर वगैरह ले करके मतलब स्टेशन हो गया, बाज़ार हो गया, इस सब में घूम घूम के बेच लेते थे।
कितने साल से समस्तीपुर में हैं?
समस्तीपुर में मन मोटा मोटी दो हज़ार बारह के लगभग, साढ़े बारह है ना, के लगभग हम निकल के इधर आए थे।
हाई स्कूल आपने किस सन में किया?
हाई स्कूल 2015 में इंटर पास, मैट्रिक पास किए हैं।
कहाँ से?
वही संजय गांधी हाई स्कूल लक्ष्मीनिया समस्तीपुर में ही है, समस्तीपुर डिस्ट्रिक्ट में।
तो समस्तीपुर में क्या बारहवीं करने के लिए कोई अच्छे स्कूल नहीं थे जो आप उससे 25 किलोमीटर दूर इतने अंदर आए हैं और स्कूल की हालत भी बहुत ज़्यादा खास नहीं है?
हाँ जैसे ऐसा है कि ये समस्तीपुर से बहुत ज़्यादा दूर नहीं है और और जगह भी प्रयास किए थे तो उस समय कहीं पैसा ज़्यादा लग रहा था तो कहीं कुछ था या एक ही बार में पैसा देने की बात थी। तो चूँकि बहुत ही स्थिति दयनीय थी, जिसके चलते यहाँ का एड्रेस पता जब मालूम हुआ कहीं विज्ञापन माध्यम से तो हम आए सर कि सर ऐसी ऐसी स्थिति है, थोड़ा मुझ पर रहम किया जाए और हम कम से कम हमसे फ़ीस लेकर के और हम तोड़ तोड़ के धीरे धीरे दे देंगे। वो बेचारा एक्सेप्ट किए और उनका दया के चलते ही हम फिर यहाँ एडमिशन लेके पढ़।
पर आपने जो यहाँ पे फॉर्म भरा है उसमें आपने स्थानीय पता नहीं लिखा है। आप 2000 अगर चौदह से बारह से यहाँ पे रह रहे हैं तो आपके पास कोई तो पता होता, आपने पता नहीं लिखा है यहाँ पे, और ना ही एडमिशन की डेट है।
जैसे जहाँ तक 2012 के सवाल है तो ख़ास तौर पर एक जगह कहीं हमारा निश्चित था नहीं कि हम क्या कर रहे हैं, क्या करेंगे। दो हज़ार बारह में जब आए तो कहीं दूर में थे, शिवाजी नगर साइड में। फिर वहाँ से आने के बाद जब इधर आए तो यहाँ भी कोई मेरा निश्चित स्थान नहीं था। वहाँ वर्तमान पता में कहीं अगर एड्रेस भरना पड़ता है, कहाँ हम रहते नहीं रहते हैं। तो जब कोई वर्तमान पता हमको समझ में नहीं आ रहा था, कभी यहाँ कभी वहाँ इस तरह भटक जाते थे तो इसलिए वर्तमान पता वो खाली रखे थे कि अच्छा ठीक है, ऐसा होगा तो बाद में भर दिया जाएगा।
और एडमिशन डेट?
लेकिन एडमिशन 2015 में लिए हैं।
फॉर्म पे डेट नहीं है।
वो मिस्टेक हो गया होगा, हो सकता है, या भरने के लिए सोचे होंगे, हो सकता है छूट गया हो।
एक सवाल ये भी उठ रहा है कि आपने जो सब्जेक्ट्स चूज़ किए थे उसमें होम साइंस और म्यूज़िक जैसे सब्जेक्ट थे जो अमूमन लड़कियों का फेवरेट सब्जेक्ट होता है, तो होम साइंस चुनने के पीछे क्या कारण था?
नहीं, जहाँ तक है होम साइंस, गृह विज्ञान, ये लड़की लोगों का है, उसमें खाना पीना पकावन से संबंधित होता है। लेकिन जहाँ तक हम समझते हैं म्यूजिक म्यूजिक तो एक आम इंसान भी, एक पुरुष वर्ग के भी लोग बहुत अच्छे अच्छे सिंगर होते हैं, इसलिए ऐसा नहीं है कि म्यूजिक सिर्फ लड़की ही गाएगी।
म्यूज़िक आपने शौक के लिए लिया या कम आ, कम मेहनत में ज़्यादा नंबर लाने के लिए?
म्यूजिक जहाँ तक है शुरू से थोड़ा बहुत तो गा ही लेते थे, जैसे आम आदमी गा लेता है, और उसमें दोनों ही बातें रही कि कम मेहनत करके भी उसमें हम कुछ पास कर जाएंगे, ऐसा भी मन में था।
आप अगर कुछ बजा के सुना सकें।
हाँ, मोटा मोटी सारे गामा वगैरह हम अभी थोड़ा
हाँ, तो आप वही बजा दीजिए।
रे गा मा पा धा नी सा, सा रे गा मा पा धा नी सा, नी सा रे मा गा पा नी, नी सा रे गा मा।
आपका हाथ सही से चल नहीं रहा है, क्या कारण कारण है?
देखिए, ऐसा है कि सुबह से ही बहुत सारे tv वाले लोग भी आकर के एक पर एक, एक पर एक, मतलब कभी किसी के सामने में हम आए नहीं इस तरह से, और पहला बार आने के बाद में बहुत सारा मतलब एक अंदर से थोड़ा सा ठीक नहीं लगता है इसके चलते।
नहीं, आपका जो स्वर है वो भी बहुत अच्छे से लग नहीं रहा है।
हाँ, अब ऐसा है कि हाँ।
मतलब गाना तो दूर की बात है, आप जो ये सारे गामा पा है वो भी आप सही से नहीं कर पा रहे हैं।
सही से नहीं, इसलिए कि जैसे बहुत सारा गर्मी भी है और मुँह भी सूख जाता है गर्मी के कारण, ये सबसे भी इफ़ेक्ट पड़ता है।
एक बार आप और कोशिश करिए।
सा रे गा मा पा धा नी सा नी सा रे गा मा पा धा नी सा रे गा मा पा धा नी सा।
इसके अलावा और क्या बजा लेते हैं आप?
इसके अलावा ढोल वगैरह भी हल्का फुल्का बजा ही लेते हैं।
तो क्या स्कूल में इस वक्त ढोल वगैरह है?
अभी जैसे समय का देरी हो जाने के कारण जो सर हैं वो अपना बंद करके चले गए हैं।
मनोविज्ञान भी आपका एक सब्जेक्ट है, तो उसमें क्या रुचि नहीं है आपकी?
मनोविज्ञान साइकोलॉजी वो भी है।
हाँ।
हाँ रुचि है।
तो उसमें क्या क्या पढ़ाई की है आपने अभी तक?
मनोविज्ञान साइकोलॉजी में भी जो है सो किसी का मनोविज्ञान मतलब हो गया कि किसी का हाव भाव देख करके उसके बारे में क्या वो सोच रहे हैं, नहीं सोच रहे हैं, ये सब की दशा को समझ लेना ही मनोविज्ञान कहलाता है।
तो थियरी में इतिहास वगैरह भी पढ़ाया गया होगा?
इतिहास भी पढ़ाई हुई है।
नहीं, इतिहास, मनोविज्ञान की इतिहास।
हाँ पढ़ाई हुई थी।
अच्छा, अगर आप बता सकें कि भारतीय मनोविज्ञान का आधुनिक काल कब शुरू हुआ था?
भारतीय डेट परफेक्ट से याद नहीं।
अच्छा, कहाँ शुरू हुआ था ये कुछ पता है?
नहीं बता।
अच्छा, मनोविज्ञान में, भारतीय मनोविज्ञान में चेतना होती है, उस चेतना के चार स्तर होते हैं, कुछ पता है आपको क्या चार स्तर होते हैं?
नहीं, असल में जो है सो उस समय जो जो भी क्वेश्चन वगैरह आए, आते हैं क्वेश्चन बैंक में तो पिछले 2009 से 2016 तक का स्टडी करके गए हुए थे। तो उससे भी रिलेटेड एक नंबर वाला और दो नंबर, पाँच नंबर सब क्वेश्चन आ गया था।
नहीं नहीं, पर ये ये सारे जो क्वेश्चन मैं पूछ रहा हूँ ये तो बहुत ही अ, मतलब अ, मूल अ, सवाल हैं, ये तो मतलब हर परीक्षा में आने चाहिए और ये बेसिक चीज़ें हैं, ये पढ़ाई जानी चाहिए। तो ये आपको पंचकोश नाम की एक चीज़ होती है, पांच कोश होते हैं भारतीय मनोविज्ञान में, पता है आपको?
तो बताया ना आपको, जैसे 2009 से 16 के बीच में जो भी क्वेश्चन आए हुए थे तो उसमें जो जो क्वेश्चन आया था, उस सब का हम विशेष रूप से स्टडी करके गए थे।
अच्छा, आपने पिछले चार साल का ही पढ़ा था, उससे पहले का नहीं?
नौ से सोलह तक का, सात साल का।
पर ये ये सारी चीज़ें स्कूलों में तो पढ़ाई गई होंगी आपके।
पढ़ाए गए होंगे, लेकिन क्लास सही से नहीं कर पाते थे, कारण थोड़ा सा हल्का ज़्यादा दूर तो नहीं था, लेकिन बस से आते थे और उसके बाद पुनः फिर जाना पड़ता था, गरीबी हालत था, जिसके चलते जो है सो फिर वहाँ जाकर कुछ काम वाम के समय का अभाव के चलते हम क्लास भी सही से नहीं कर पाते थे, लेकिन रेगुलर थे, आते जाते रहते थे।
अच्छा, मनोवैज्ञानिक और मनोचिकित्सक में अंतर पता है आपको?
मनोवैज्ञानिक जो मनोवैज्ञानिक कहने का मतलब हो गया कि जो विज्ञान के क्षेत्र में या किसी का देख करके मनोविज्ञान बता दे, वो मनोवैज्ञानिक हो गया। मनोचिकित्सक हो गया, जो कोई अपना दिमाग भूल गया है, नहीं समझ पा रहा है तो एक पेंडुलम के सहारे उसको एकाग्रचित्त करके और उसका जानकारी करना ही वो मनोचिकित्सक हो गया।
मनोचिकित्सक को इंग्लिश में क्या कहते हैं?
साइकोलॉजिकल डॉक्टर,
साइकियाट्रिस्ट कहते हैं। उसकी स्पेलिंग पता है आपको?
साइकेस्टिक का
साइकियाट्रिस्ट।
साइकेट्रिस्ट का spelling P S Y C H E T R A T I C S.
अच्छा, आपने बताया संगीत आपका आपकी रुचि भी रही है, आपने आपका सब्जेक्ट भी रहा है। अ, बहुत ही अ, मूल सवाल आपसे पूछ रहा हूँ, संगीत किन दो शब्दों से मिलकर बना है?
सुर और ताल से मिलकर बना है।
नहीं नहीं, संगीत जो शब्द है उसका शाब्दिक संधि विच्छेद क्या होगा? अ, हिंदी में क्या आपने पढ़ा अ, दो साल ग्यारहवीं और बारहवीं में? आपके कोई लेखक पसंद रहे हों या कोई कविता लिखने वाले,
हिंदी में कबीरदास हैं, तुलसीदास जी हैं, बहुत सारे कवि हैं।
कहानियाँ लिखने वाले?
कहानियाँ गद्य पद्य में जो है सो फणीश्वर नाथ रेणु, ये सब है।
थोड़ा तेज बोलिए।
फणीश्वर नाथ रेणु, रामधारी सिंह दिनकर, ये सभी कहानी लिखे।
अगर कोई कविता सुना सकें दो या चार लाइन की।
बता सकते हैं। कल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पर में प्रलय होएगा बहुरी करेगा कब। ये कविता है।
किसने लिखा है?
ये कबीरदास जी, कबीरदास जी।
आ? कबीर कबीरदास जी का जन्म कब हुआ ये तो आप शायद बता ही दें क्योंकि आपका इतिहास का, काफ़ी अच्छा है।
हैं, इतिहास अच्छा है, लेकिन जैसे कबीरदास जी एक उनको गिरा हुआ जैसे वो जब जन्म लिए थे तो वो उनका कोई निश्चित पता नहीं था कि कब वो जन्म लिए हैं नहीं लिए, लेकिन एक नीरू नाम की महिला जो है सो उसको पाया था और पाई थी, तो वो जो है सो न हिंदू थे न मुस्लिम थे, उनका पालन पोषण किसी अन्य ने किया था, मुस्लिम लोग, इसलिए उसका नाम कबीर पड़ा था।
अच्छा, मैं संगीत पे वापस जाना चाहूँगा। बहुत ही एक आसान सा सवाल है आपके लिए कि स्वर जो होते हैं ये कितने होते हैं?
सात होते हैं।
सात होते हैं। शुद्ध स्वर किन्हें कहा जाता है?
शुद्ध स्वर सारे गामा इसी से सब बना हुआ है।
स, अ, कितने? सारे गामा सिर्फ?
सारे गामा पाधा निसा।
अच्छा। अ, राग क्या होता है? क्योंकि ये राग भी संगीत का ही बहुत अहम हिस्सा है, तो क्या होता है ये?
हम्म। राग सुर मिला करके जब आदमी लय में गाता है वो राग कहलाता है।
अच्छा, अ, एक राग में मैक्सिमम और मिनिमम मतलब कम से कम और ज़्यादा से ज़्यादा कितने स्वर हो सकते हैं?
दो स्वर हो सकते हैं।
दो स्वर। और ज़्यादा से ज़्यादा?
नहीं बता सकता।
अच्छा, प्रेमचंद जी का जन्म कब हुआ था पता है आपको?
मुंशी प्रेमचंद जी।
हम्म, नहीं पता। अच्छा, उसके फणीश्वर नाथ नाथ रेणु का जन्म कब हुआ था?
जन्म काल उसमें नहीं आता था, उसमें इसलिए नहीं याद किए।
नहीं, पर ग्यारहवीं बारहवीं में इतिहास वो जब उनका कोई कविता होता है, जब उनके बारे में होता है तो उनका एक संक्षेप में इतिहास होता है कि कब उनका जन्म हुआ, कब उनकी मृत्यु हुई, उनकी रचनाएं क्या हैं।
हम्म, होता है तो जो बराबर आ रहा था उसका जो इम्पोर्टेंट था वो वाला उस समय पढ़े ही थे, पढ़ करके जो आया था लिखे थे।
अच्छा, अब मैं थोड़ा अंग्रेज़ी आपकी आ, आपने कितने नंबर लाए अंग्रेज़ी में?
अंग्रेजी पचास नंबर का था मेरा।
पचास नंबर रिटर्न का था।
हाँ, पचास नंबर का पचास में तैंतीस आया।
कितना पाया उसमें? तैंतीस पाया। अच्छे नंबर है वैसे।
तीस अड़तीस।
आपसे मैं दो चार शब्द, पाँच छः शब्दों के स्पेलिंग पूछूंगा। एकोमोडेट का मतलब पता है आपको?
एकोमोडेट।
हाँ,
एकोमोडेट का माने नहीं बुझा सकते, लेकिन स्पेलिंग बोल सकते।
स्पेलिंग बताइए।
A C M O accommodate D A T E.
अच्छा, रुमाल को क्या कहते हैं अंग्रेजी में?
Handkerchief.
Spelling?
H A N D E R K H A N D K E R C H I E F.
Bihar के टॉपर से हमने पूछे 40 सवाल। अब बाकी सवालों के जवाब उनकी ओर से क्या दिए गए वो भी सुनिए।
कब्रिस्तान को क्या बोलते हैं?
कब्रिस्तान को अंग्रेजी में
चलिए मैं मदद कर रहा हूँ आपकी।
बताइए।
सिमेट्री बोलते हैं, उसकी स्पेलिंग बता दीजिए।
Symmetry. Symmetry. S Y M A T R Y.
अच्छा, आ, ताल आपके संगीत में बहुत अहम हिस्सा है, क्योंकि बिना ताल के संगीत नहीं हो सकता। ताल को क्या कहते हैं इंग्लिश में? रिदम कहते हैं। आप अगर उसकी स्पेलिंग बता सकें।
Rhythm. R Y D A M.
चलिए, इंग्लिश का एक बहुत ही कॉमन वर्ड है, उच्चारण होता है, ठीक है। आपकी कोई भी चीज़ बोलते हैं तो वो उच्चारण करते हैं, चाहे वो आप संगीत में कर रहे हो या नॉर्मल ज़िंदगी में बोलने में कर रहे हो। उच्चारण को इंग्लिश में क्या कहते हैं?
Pronunciation.
Spelling?
P R O N O U N A C E.
चलिए, विश्वास, अगर मैं आप पे विश्वास करता हूँ, विश्वास को क्या बोलते हैं इंग्लिश में?
कॉन्फिडेंस.
अच्छा, वैसे बिलीव होता है, इस Spelling बता दीजिए।
Believe. B E L I E V E.
अच्छा, आ, आम सहमति का मतलब पता है? आम सहमति, अगर हम मैं आपसे सहमत हूँ या पांच लोग सहमत हैं, उसको इंग्लिश में क्या कहेंगे?
आम सहमति अगर सब मेरे पर है तो।
कंसेंसस बोलते हैं, अगर उसकी स्पेलिंग बता।
Consensus.
Consensus.
C O N C E C E N double S I O N.
अच्छा, आभूषण पता है क्या होता है? आभूषण, गहना, Spelling?
आभूषण ज्वेलरी जब jewellery. J E W E double L E R Y.
अच्छा, लेफ्टिनेंट पता है ना क्या होता है?
लेफ्टिनेंट.
क्या होता है?
लेफ्टिनेंट जनरल ये सेना में होते हैं।
सेना में होते हैं। स्पेलिंग बता दीजिए।
Lieutenant L A F T I E N T E E N T नेंट।
अच्छा, कर्नल भी सेना में होते हैं, पता है ना आपको? स्पेलिंग बताइए।
Colonel C O U R N A L.
अच्छा, शेड्यूल होता है जैसे आ, सूची, समय सारणी जिसको बोलते हैं, उसको शेड्यूल को क्या बोलते हैं हिंदी इंग्लिश में स्पेलिंग क्या होगी उसकी?
Schedule S Y D U schedule नहीं बता
अच्छा, राजनीति में आपका इंटरेस्ट है? पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट है आपका?
सकता। पॉलिटिक्स हाँ।
अच्छा, बिहार के लघु सिंचाई मंत्री कौन है?
बिहार के लघु सिंचाई मंत्री नहीं
पर्यावरण मंत्री? स्वास्थ्य मंत्री?
स्वास्थ्य मंत्री तेज प्रताप यादव।
अच्छा, बाकी भी दोनों यही हैं, ठीक है।
और बाकी भी दोनों यही हैं।
हाँ, दिल्ली का मुख्यमंत्री कौन है?
अरविंद केजरीवाल जी।
अच्छा, उपराज्यपाल?
दिल्ली के।
हाँ। अच्छा, बिहार के राज्यपाल?
रामनाथ केसरी ना रामनाथ
उत्तर प्रदेश के?
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगीनाथ जी योगीनाथ।
हाँ। उप मुख्यमंत्री?
मुख्यमंत्री नहीं आते।
भारत के उपराष्ट्रपति?
भारत के भारत के राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी हैं, उपराष्ट्रपति।
आ, हम इस क्वेश्चन आंसर को यहीं पर रोक रहे हैं क्योंकि जो जवाब मुझे मिल रहे हैं और ABP News की नज़र में जो ये नतीजे हैं, गणेश का जो हमारे सामने हमने जो सवाल पूछे उस पर गणेश के जो उत्तर रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा निराशाजनक रहे हैं, क्योंकि संगीत, हिंदी, इंग्लिश ये इनके सब्जेक्ट रहे हैं बारहवीं में, जिनमें इन्होंने काफ़ी ज़्यादा अच्छे नंबर लाए थे, लेकिन फ़िलहाल वो देखने को नहीं मिल रहा है कि आखिर उन्हें इतने नंबर कैसे मिले। तो जो सवाल गणेश के ऊपर उठ रहे थे वो फ़िलहाल ABP News की नज़र में वैसे ही बने हुए हैं। कैमरा पर्सन शैलेश कुमार सिंह के साथ उत्कर्ष कुमार सिंह, ABP News, पटना।
टॉपर गणेश कुमार के ऊपर जितने सवाल उठेंगे उससे ज्यादा सवाल बिहार की शिक्षा व्यवस्था और शिक्षा मंत्री के ऊपर भी उठेंगे और सवाल उन लोगों के ऊपर भी जिन्होंने गणेश की कॉपियां जांची। आप देख पा रहे हैं आर्ट्स के टॉपर हैं गणेश कुमार। 40 सवालों की फहरिस्त के साथ हमारे रिपोर्टर उनके पास पहुंचे, लेकिन एक भी सवाल का सही जवाब देते हुए गणेश नजर नहीं आए। अब सवाल बड़ा ये खड़ा हो रहा है, बिहार सरकार की ओर से जो खराब रिजल्ट आए हैं बारहवीं के, उसके बारे में तर्क दिया जा रहा है कि चूंकि इस बार सख्ती बरती गई इसलिए नतीजे इस तरीके के हैं, लेकिन टॉपर का हाल क्या है वो खुद उनकी जुबानी आप सुन रहे थे। बिहार में बारहवीं आर्ट्स के टॉपर सवालों के घेरे में है। बड़ी खबर हम आपको दे रहे हैं, उनसे 40 सवाल ABP News ने किए, लेकिन एक भी सवाल का सही जवाब दे पाने में पूरी तरह से बिहार आर्ट्स के टॉपर गणेश कुमार पूरी तरह से नाकाम रहे हैं। सवाल फिर उन लोगों पर जिन्होंने गणेश कुमार की कॉपियां जांची हैं। कॉपियां किस तरीके से जांची गई ये अपने आप में बड़ा सवाल है। और सवाल ये कि इसके पीछे क्या बड़ा गैंग भी काम कर रहा है, क्योंकि पिछले साल भी हमने देखा था कैसे पैसे लेकर वहां पर टॉप कराया जाता है। क्या स्थिति अब भी जस की तस है, ये सवाल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के सामने आएगा। इस पर वो जवाब क्या देते हैं, इसका रहेगा ABP News को इंतजार।
ये है ABP News आपको रखे आगे।